shira aur dhamanee mein antar, difference between vein and artery. चलिए सब कुछ डिटेल्स में जानते हैं। शिरा और धमनी में अंतर आपको लिखने को बोला जाए तो आप शिरा तरफ ये लिख दीजिएगा और धमनी तरफ आप ये लिख दीजिएगा, आसानी से नंबर आपको मिल जाएगा। चलिए जानते हैं। शिरा जिसे इंग्लिश में कहते हैं वेन, यह अशुद्ध रक्त को तंतुओं से हृदय में लाती है। कहने का मतलब यह है शरीर के अंदर गंदा खून भी है और साफ खून भी है, तो गंदा खून को शिरा जो होता है वो हृदय में लाता है, ठीक है। दूसरा अंतर है शिरा की दीवार पतली तथा कम लचीली होती है। और तीसरा अंतर है इनमें रक्त का बहाव धीमी गति से होता है, ठीक है। शिराओं में जगह जगह पर कपाट लगे रहते हैं। पल्मोनरी शिरा को छोड़कर शेष सभी शिराओं में अशुद्ध या यूं कहें तो ऑक्सीजन रहित रुधिर होता है और ये गहरे लाल अथवा नीले बैंगनी रंग की होती है। धमनी इंग्लिश में होता है आर्टरी, यह शुद्ध रक्त को हृदय से तंतुओं तक ले जाती है। मतलब ये कि हृदय के पास जो भी साफ खून है वो पूरे बॉडी में धमनी द्वारा जाता है, ठीक है। धमनी की दीवार मोटी और लचीली होती है। इनमें रक्त का बहाव बहुत तेजी से होता है। धमनी में कपाट नहीं लगे रहते हैं। पल्मोनरी धमनी को छोड़कर शेष सभी धमनियों में शुद्ध या यूं कहें तो ऑक्सीजन युक्त रुधिर होती है। इनका रंग गुलाबी या यूं कहें तो चटक लाल होता है। I hope इस वीडियो में मैंने जो कुछ भी आपको बताया है क्लियरली आ गया होगा। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।